प्लेट कंपोजिशन के बारे में इस पर्टिक्लर वीडियो ट्यूटोरियल में हम बात करेंगे सबसे पहले बात करेंगे सबसे पहले आज नमें नींस करेंगे और भीविशन अफ मेजते ॉप टॉसलेस sauda काकृशन ऑफ यह आधल थो पारिदिशन अ जिeder पूसे सबसे इंपकर्टेंट बात इसमें एक हॉर्मों सबसें बोलते हैं चाल मुझा आम प्लिट लिए और इसली हंते हैं घुदनीन तो सबसे पहले होता गया है श Itu घृंबोपोएटिन हार्मोन जा इसकी सिंस्सिस होती है लिभर में हम फिड़नी में फिज isti होती है तो सके बाद यह इस्टिमुल्ट करता है पुद Ł dw मेरों में प्रेजेंट मैलोड प्रूझनेटर लग य। ऑल्झाज प्रूजनेटर सेल्स कि या मैं जो सकते हैं यह को एक्तिवेट करेगी कि यह स्टिमूलेट करें परचिनेटर मैं स्को mi जेल्ज़ल्ट क्या होगा अजयह मैल쪽에 सेल्स को त्रफिलाोयाँ सैल्स दफिरंशीयट हो जाएंगे मेगा कैयब одно परदा यहीं मेगा कैयो बीधं दिफ्रिंशीर्ण हो जाएंगे स्थीं मेगा जाएंगे प्लेट न है इसी मेगा करयो साइट के जो इसे होते हैं वहीक बन जाते हैं प्लेट या क्या करेंगे यह फॉर्दरथ डिफ्रेंशेट हो जाएंगे इस प्लेट लेंगे यह होंगे फॉंक्शन यह होंगे फंक्षन फुल इनके पास में फंक्षन होगा लेकिन इनके पास में कोई फंक्षन नहीं होगा यह होंगे तो प्लेटलेट्स के टाइप ही यह होंगे एक हिसाब से बलक आफ प्लेटलेट्स होंगे लेकिन इनमें कोई फंक्षन नहीं होगा इसमें से बर्ट के फा कि फ्रेटलेच का अमाउंट ब्लड में आप्टिमम बहुत जाताा है। प्लेटेस कि पॉपलेशन हो जाती है। तो उब्सक्राइब क्या करते हैं यहीं प्लेटेस कि थ्रामच प्लेटन को पर हो लका kidney मीद और प्लैट में रिखेशन लें लगती है तो यह अपना इंहिशन स्टॉप कर देता है और फिर से थ्रमभापोटे हर्मोन लीवर किडिनिंग बनने लगता है और वो फर्दर मायलड कोईटर सेल्स को स्टिमूलेट करने रखते हैं और दी फर्मेशन ओफ प्लेटलेट्स तो यह हो गया फ्रमेशन ओफ प्लेटलेट्स के बारे में इसके बाद में कुछ दो-चार पॉइंट लिखवा देते हैं इसी पर तो सबसे पहला पॉइंट हमारा और है फ्रवोग वेशिस्का थो वी र्र लाइट थैस्ट्रांबोपुएकिंग हो फ्रॉट्व एप्पॉट्स प्यार्मों के डाकर टार्वलेटर उससे था इस रडाजन दार्वलेट्स प्लेटलेट प्लेट प्लेटलेट प्लेटलेट फॉर्मेशन से शब्सक्ता और कि मेगा करने साइट से ही लेटलेट के फॉर्मेशन हो रहे तो लिख रहे हैं लेटलेट आप लेटलेट्स और मेधा फॉर्ण लेटलेट्स डिस्टिव्यूट करता है यह वन थाउजन प्लेटलेट्स का निर्मान करता है तो नो ली सकते हैं एच मेगा कैयो साइट्स इच कि मेगा कैयो साइट्स कि मेक मोर दैन कि 1000 लेटलेट्स इन आवर बोडी है ना है कि ना कि ने कि यह भी देखा था कि थ्रंबोक पॏ-टिन हार्मोन और प्लेटलेट्स में इनुवर्स रिलेशन था कि ग्लेट्स इस अध्योज लेट्स ये का से दिखाए नॉर्मड़ पॉए-टिन करते वन फेसके अ कंसेंट्रेशन तो कहने का मतलब यह है जब ब्लड में प्लेटलेट्स का तंसेंट्रेशन नॉर्मल रेंज रहेगा या आप्टिमम अमांट में प्लेटलेट्स बॉड़ी में प्रेजेंट रहेंगे तो थ्रम्भोकोईटिन हर्मोन का एक्षन इनिविट हो जाएगा और जैसे ही प्लेट्स की डिफिसेंसी होगी य करेंगे तो नॉर्मल फिसियलोजी में प्लेटलेट इसकर प्लेटलेट्स बनते के लिए उसको सिंग्णल भेजेगी और इस तरीके से प्लेटलेट्सी सब्नी रही है तो हम लोगोंने देखा formation of platelets को thrombopoesis करते हैं thrombopoetin hormone is the regulator of platelet formation क्योंकि thrombopoetin harmony regulate कर रहा है कि कितना platelets बनना है blood में और कब बनना है platelets are formed by megakerocytes and each megakerocytes make more than 1000 platelets in our body तो हम लोगोंने देख लिया है formation of platelets अब हम देखेंगे structure of platelets का structure कैसा होता है और उसके साइटोप्लाज्म भी होगा है ना उसके उसमें cell membranes भी होंगी तो उनमें क्या क्या ऐसा specific चीज़ है जो कि उसके function को perform करने में help करती है तो यह देखता है structure में एक हो जाएगा cell membrane और दूसरा हो जाएगा साइटोप्लाज्म है ना तो उसके cell membrane में क्या क्या पाए जाता है उसके cell membrane में पाए जाता है receptors किन किन चीजों के receptors receptors पाए जाते हैं तो लोग सकते हैं कि कि प्रिलोज का सकतर है कि यह के दोटेशन केड़ो ततर कि को जहता है इसके अलावा वि डबलू टर विभ्लू टर पाए जाता है भी डब्लू फैक्टर लॉक्ट्र है इसमें गलाइको प्रोटीन की कोटिंग पाई जाती है छिन जाटी है और वहां पर करेंगे प्रेटिइस स्टिक कर पाती है कि ब्लड को कर जहां पर बलड बह रहा है इंजरी के बाद में वहां यह बॉइटेलेट वहां पर करण ना यह यह स्ल्ट के बारे में बात करेंगे अपने ण्यक्षर में ब्लड देखेंगे तो आप देखते हैं कि Sाइट्व्लास्म में क्या क्या पाइटा है तो रेचिन पाइम대 और मैयोसिन प्रोटीनज पाई जाती है है एक्टेन रिट्रैक्शन में या फिर हम लोग कह सकते हैं इसको प्लेटलेट्स के कोंड्रैक्शन में ऐसीट्डॉक्लाज्म में ऑर मैजूसींग के अलवा दो तरथ के नियुटी पाः जाता है एक पैसका है डेन्स-ती जाता में एक प्रीए जाता है दैने ना और दुसरा पाः जाता है ऐलफा घा में कैल्सियम पाए जाता है एंटी पाए जाता है है किье ना किने कहां है यह लेटलेट्ट के साइटोप्लाजम में है सेकेंड कैसे ये अल्फा में जाता है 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 ट्रीन ट्रिटीन ट्रीन है कि लोगों ने देख लिया कि प्लेटिलेट के सेल में में क्या-क्या स्टीज चीज़े पाई जाती है जो कि उसके फंक्षन को परफार्म करने में में help करती है और साइटोप्लाज में क्या-क्या चीज पाया जाता है जो कि यह आगे चल करके ब्लड क्लॉटिंग में कैसे यह आपस में इनका इंटरप्ले होगा और ब्लड क्लॉट को कैसे हम लोग करेंगे यह देखेंगे तो फार्मेशन और प्लेटिलेट्स और स्ट्रेक् है ब्लैट्सक्ष तो सबसे पहली गात मृड्य के आधि के लट्लेट में न्हीर्टेश के नेस्याद नहीं होता है अधि आधिश्यश्य दूसें कि अधिसिने के लिए मत कि नेंचेश्य गिश। icano इसका मतलब होता है कि यह जैसे convex lens होती है उस सेप के यह होता है सब्लिक सकते हैं शेप आफ प्लेट्स 嫌일 होलिट्स हओने लग्माट्स लेंस के तरह होता है और इनका साइज कितना होता है तो इनका साइज होता है साइज आफ़ लेट्स कितना होता है नेक्सट इनका रेंज कितना होता है तो इनका रेंज होता है 1.5 लाख to 4.5 लाख per cubic mm of blood तो platelets की normal range कितनी होती है normal range of platelets किते ही होती है यह होती है 1.5 to 4.5 लाख per cubic mm of blood अक्सर हम लोगों को याद करना होता है तो हम लोगों याद कर लेते हैं कि यह per cubic mm of blood में होता है लेकिन यह per cubic mm होता कितना है यह बहुत ही simple सा है per cubic mm यह होता है 1.5 लीटर 1.5-4.5 लाख platelets दाय जाता है और 1.5 लीटर कितना होता है अगर मैं कहों 1.5 लीटर कितना होता है तो यह होता है 1.5-6 लीटर होता गया है कि इस्टुदेंट्स लोगों के वाल एक्जाम में लिखने के लिए चीज़ों को रट लेज़ा है लेकिन वो समझ नहीं पाते हैं कि यह per cubic mm of blood कितना blood होता है तो अब आगे से आप लोग को मालूम रहेगा कि वन मैक्रो लीटर ब्लड में इतना प्लेट्स पाए लाता है यह हो गई प्लेट्स की नॉर्मल रेंज अब बात करेंगे प्लेट्स का लाइफ इस्पाइन तो प्लेट्स का लाइफ इस्पाइन बहुत छोटा होता है आठ से बारा दिनों का होता है तो हम लोग लिख सकते हैं लाइफ इस्पाइन ऑफ प्लेट्स लाइफ इस्पाइन ऑफ प्लेट्स इतना होता है हुए होता है एडू तो ट्वाइलव डैज है तो ऑनिवरेज कह सकते हैं कि दस दें ह sniff नहीं का लाव इस्पैन होता है और जो औलड प्लेट्लेट्स होती है यह लिए अपर दिस्ट राइब हो और डिस्ट्राइद इस्प्लीन अगर प्लेटलेट्स नॉर्मल रेंज से कम है लेस दन 1.5 लाग है तो इस कंडिशन को हम बोलते हैं थ्रॉम्बोसाइटोपीमिया तो हम लो लिख सकते हैं प्लेटलेट्स लेस दन 1.5 लाग पर क्यूबिक एमेम ऑफ ब्लड अगर है तो इस कंडिशन को बोलेंगे थ्रॉम्बोसाइटोपीमिया और अगर 4.5 लाग से ज्यादा है तो बोलेंगे थ्रॉम्बोसाइटोपीमिया और अगर 4.5 लाग से ज्यादा है तो बोलेंगे सकते हैं प्लेटिलेट्स है मोर देन कि 4.5 लाक्स पर क्यूबिक एमें अब ब्लड अगर प्लेटलेट्स चार लाग पर क्यूबिक एमें से ज्यादा है ब्लड में तो हम इस कंडिसिंग को बोलेंगे थ्रॉम्बो साइटो और प्लेट्स को स्टेनिंग करने के लिए भी पेरिफेरल ब्लड स्टेनिंग करते हैं जिमसा इस प्लेट्स प्लेट्स और इस टेंड वाई जिमसा इस टेंग प्रोसीजर और इसको अब जब करते हैं 500 अब और यह कैसी दिखेंगे यह लोगों को परपल परपल डॉट्स में दिखेंगे और जो जो बड़े-बड़े शेल्स होंगे वह रेड ब्लड शेल्स होंगे जैसा कि आप अपने स्केर्म पर देख पा रहे हैं इमेज को इसमें आप देख रहे हैं ज सेंश और मेल और फीमेल तोनों में प्रेटलेटस के जो प्ंफलेशन होता है लेकिन प्रीमेल को तो इस वीड्यम के बारे में बात करेंगे अगर वीडियो अच्छिलके लगी है और चैनल को सब्सक्राइब करें तेल अन भाइग झाल